अलो नमस्कार दोस्तों एदान्द कलासिस के ओनलेंड प्लेटफोर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत व एबिनेंदन करता हूं मेरे अनजीत सिंग हम पिछली क्लास में पढ़ रहे थे भारत की स्थती और विस्तार स्थती और विस्तार को हम लगतार आगे बढ़ाते हैं और यह साइथ आज अंतिम टोपिक होगा मतलब अंतिम कलास होगी स्थती और विस्तार की उसमें अपना पूरा हो जाएगा दोस्तों हमने पिछली क्लास में देखा था कि भारत के अन्य पड़ोशी देसों के साथ कितनी सीमा लगती है वो एक ट्रिक बताई थी मैंने बच् किया बच्पन में किया तो बांगलादेश चाइना पाकिस्तान नेपाल म्यामार भूटान अफगनिस्तान साथ देशों की सीमा हमने लिखी थी और सब का देखा था तो अंतिम में अपनी अंतिम क्लास में था के भाई इस देश से इतनी सीमा लगती है उसके हम आगे बढ़ सुछ रहे हैं भारत के अंतत अस्थलिय राजी भारत के जी राज्जी जी जोस्त हों स्थलिय का मतलब होता है कि वहे राज्जी इसकी सीमा नोकिसी देश से लगे और नहीजी समुदर से लगे उसे बोलता है ंट सबसे कोन से है देखों दोस्तो यह अपना भारत आपका और मेरा और प्यारा बारत सब का इसमें पांच राजी है दौस्तों वह है कशलबसे रही अंपि सर बड़ा कौन सा है आहा अनट सबसे निए राजी ओने सबसे चोट राजी कोन है वो भी देख लो एक बार पड़ा जूम करके दिखा दूँ देखो यह अपना भ्यारत के अपना है खतरनाक भारत इसका नाम क्या है खतरनाक भारत दोस्तों खतरनाक भारत में सबसे बड़ा राजी है MP के देखो कि सीमा कहीं से नहीं लग रही है कि सीमा किसी भी ने तो राज्जी से लग रही है और नहीं समुद्र से लग रही है ने तो सीमा समुद्र से लग रही है और नहीं राजी से लग रही है कौन है एक तो यह अपना प्यारा एंपी थरनाग MP 11 MP मध्यपर्देश राज्य है। अंतर्ष्टली राज्यों में सब से बड़ा राज्य कोन सा है। हो है अपड़ा मद्य परदेश कौन सा परदेश मद्य परदेश इस से जश्ट छोटा राज्य है च्छतिस गड़ तीस गड़ राज्य की भी सीमा किसी भी राज्य से नहीं लगती है नहीं किसी भी अन्य देश है और समूदर से नहीं लगती है मतलब अंदर है यह अंतर स्तल राची ना जारखंड यह जारखंड है अपना सيलो। यजारखन्दों carve the madhya-pradesh असे चोटा 4 zal36को चोटा है तेल लेंगाना से चोटा है जार खंड और जार खंड से भी चोटा है अपना Understand अत्र छतrना रएंद हर्याना ये रेड़ ज्म्हें बारे मैं बाद बताँ हाँ आपको हर्यांद कमाने सा है कताई जहराज्जे अधाइथ जहराज्जे है और ये छोटा सा दिल्ली यह यहां पर दिली दिखा दू क्या यह रहा कि दिल्ली है और यह तो प्रशन ए अंतरस्तली राज्जियों में सबसे बड़ा राज्जे कौन सा है मध्यपरदेश, एमपी, एक नंबर पे ज्यचोटा है, सत्यसगर्ड, दो नंबर पे ज्यचोटा है, तेलंगाना ज्यचोटा, 4 खंड 4 खंड कितने है, 4 नंबर पे और सबसे छोटा है, HR, हर्याना 5 नंबर पे दोस्तो आपके पढले पड़े पूद मेने प्रैक्टिक्ली तोर पर कैसे है करा दिया है कि सबसे बड़ा राज रासों में कोन है अन्यद्य पर देष्ट इस चोटा चतीश गारड इस चोटा तेलेंगाना तेलंगाना से छोटा जारकन जारकन से छोटा हर्याना और इधर दिल्ली आप जानता ही हो छोटा सा ठीक है तो हम इसको अपनी भासा में लिख देते हैं भारत के अंतस्तलिय राज्जी है न क्या है भई भारत के अंतस्तलिय राज्जी भारत के अंतस्तलिय अज्जिय इनका भी करम है छेटर फल के दरश्ट्ी कोन से सबसे पहले तब हम लगेंगे सबसे पहले हम लगेंगे अनत्र त्लिकिकर से कहते हैं क्या लिखे हैं अंतेस्थलिये अंतेस्थलिये की परिवासा क्या है की परिवासा है कि वह राज्जिय जिसकी सीमा ना तो किसी राष्ट से और नाई समुदर से लगती है अंतस्त्रली राज्जिय कहलाते है वह राज्जिय वह राज्जिय जो ना तो किसी समुदर से या तट से तथा ना ही किसी अन्य राष्टर से ना ही किसी अन्य राष्टर या देश से चुड़ता है ना ही अन्य राष्टर वा देश से चुड़ता है चुड़ता है से अंतस्तली राज्जिय कहते हैं से अंतस्तली राज्जिय कहते हैं अंतस्तली राज्जिय किसे कहते हैं वह राज्जिय वह राज्जिय जो ना तो किसी समुदर से या तट से तथा ना ही किसी अन्य राष्टर या देश से जुड़ता है अंतस्तली राज्जिय कहलाते हैं भारत में ऐसे पांच राज्जी है भारत में अंतर्ष्थ लिए कितने हैं भारत में अंतर्ष्थ लिए राज्जी कितने हैं भारत में अंतर्ष्थ लिए राज्जी कितने हैं भारत में अंतर्ष्थ लिए राज्जी पांच है वो पांच कौन-कौन से हैं वो सबसे बड़ा है अंतरस्तली राई ये मद्य परदेश कुन सा परदेश मद्य परदेश मद्य परदेश से जश्ट छोटा है 36 गड़ मद्य परदेश से जश्ट छोटा है 37 गड़ 37 गड़ से जश्ट छोटा है तेलंग आना तेलंगाना से जस्ट छोटा है जारखंड और जारखंड से जस्ट छोटा है अपना प्यारा हर्याना कताई जहर हर्याना हर्याना पताओ अंतरस्तली राजियों में सबसे छोटा राजी कोन सा है हर्याना अंतस्तली राजियों में सबसे बड़ा राजिय कौन सा है मध्य परदीश अपनी बात की लिए रहे ठीक है आगे बढ़ते हैं अंतस्तली हो गए अपने इसके बाद दोस्तों हम देखते हैं को स्ट लाइन क्या देखते हैं कोस्ट लाइन या समुद्री सीमा क्या देखेंगे को्षट लाइन रटी सीमा या समुद्री सीमा देखो भारत की भारत'. भारत की भारत के तट वरति रज्वी लिगलो पहले भारत के वेह से बहुत अच्छा सवाल बनता है भारत के तट वरति रज्भ धी कि एसाई आरेस जैसे एक्जामों में इंट्री पूछते हैं अपना करम बताओ भई सबसे ज्यादा सीमा किस राजी की लगती है सबसे कम किस राजी की लगती है आपने कभी सोचा भी नहीं होगा वेसा में बताऊंगा आपको देखना अब मैं आपसे पूचू पूरे भारत म देखो पहे राज जी या केंदर साश्ति प्रदेश बताओ इसकी सीमा सरवादिक लगती है तो आप क्या बताओगे आप बताओगे गुजरात लेकिन गुजरात बिल्कूल गलत है आप को वहाँ भई है आप तो फोल्दार इंसान हो गुजरात को भी गलत कर रहे हो अरे ग है भारत भारत के तुर्वरता राज जीवेएं नो और केंद O केंदर साश्तित परतेस चार एक परसे आए ऒ महारत के राज जीए या केंदर साश्त परतेस जिस्की सीमा समूधर से लगती है तो कितने हैं तेरा बताने तेरा ना कि आपको 9 बताने अरे भाई नो तो अपने राज्जी है और चार केंदर साशित परदेश है नो राज्जी हो जाएंगे गुजराद, मध्य परदेश, गोवा, करनाटा, केरल, तमिल नडू, अंदर परदेश, ओडिसा और पस्चिम मंगाल पांच इदर है और चार इदर है पांच राज्जी पस्चिम की ओर है, चार इदर पुरव की ओर है तो पांच और चार नो नो तो अपने राज्जी होगे और चार केंदर साशित परदेश बताऊंगा मैं आपको अंडमान, निकोबार, दीप, समू, लक्षदीप, दमाने उन दाधर, नागर, हवेली और पंडी, चेरी ठीक ह आपको नो मैं बताऊंगा पूरे डीटियल से पढ़ेंगे आपको लोड नहीं लेना कतई में पूरा लिखाऊंगा बोर्ड पे ठीक है, आगे बढ़ते हैं, मेले बता दूमें आपको कि भारत के नो राज्जी हैं, भारत के नो राज्जी हैं, और चार केंदर साशित गुजरात, कोन सा रात, गुजरात लिगलो, ये है भाई गुजरात, ये है अपना महाराष्ट्र, ये है अपना प्यारा सा गोवा, ये है प्यारा सा गोवा, और ये है सुन्दर सा करनाटक, ये है अपना सुन्दर सा करनाटक और ये है कताई जहर केरल ये है कताई जहर केरल तो बताओ बारत के चटपरती राईजियों की संगे कितनी है पस्चिम की और भारत के पस्चिमी चटपरती राईजियों की संगे कितनी है एक दो तीन चार पांच बताओ गुजरात महराष्ट गोवा करनाटक केरल पांच राइजी होगे अब चार इदर लिखाऊंगा मैं आपको यह है अपना तमील नाडू को कौन सा नाडू तमील नाडू इदर लिख दो कि कलर से लिखते हैं कि यह है तमील नाडू यह है अपना अंधर परदेश कोन सा परदेश आंधरो अंधर परदेश कि तमील नाडू यह अंधर परदेश यह हो जाएगा अपना ओडिशा यह ओडिशा और यह हो गए अपना पस्चिम बंगाल तो भारत के तटवर्ती राज्यो की संग्या पूछे तो नो है कौन कौन सी देखो एक दो इन है यार पांच केरल एक गुजराद दो महराश तीन गौवाज चार करनाटक पांच केरल ठीक और छे नमबर आजाएगा तमिला डू अधन नम्र आजाएगा अपना अंधर परदेश आठ नम्बर आजाएगा ओडिशा और नो नम्बर आजाएगा अपना पच्चिम बं करनाटक केरल अमिल अर्डू अंध्र प्रदेश ओड़ी जा पच्छी पंगाल आप से पूचे भारत के पच्छी मिचतवर्थी राइज्वों का उत्त दक्षिन से उत्तर की और करम बताओ तो बताना केरल करनाटक गोवा महराष्ट गुज्रात पच्छी मिचतवर्थी भारत के पूर्वी थटवर्थी राइज्वों का दक्षिन से उत्तर में करम बताओ तो तमिल लाडू अंध्र पर्देश ओड़ी सा अंध्र पर्देश परी तमिलाडू अंध्र पर्देश ओड़ी सा पस्षी मंगाल ठीक है अब आप कहोगे कि चार केंदर साशित पर्द टीकरेस में एक तो है अंध्र निको बार एक तो है अंध्रमान तीप कहार है जोाह कि एओ इसे क्या खेंगे कर अंध्यमान इक और अंध्यमान एक निको बार हिपसमू खेएंगे इसको अन्डमान निकोबार दीप समू कहेंगे भई ठीक है पेला हो गया ये अन्डमान निकोबार दीप समू दूसरा आ जाओ लक्ष दीप समू ये देखो छोटे छोटे ये कौन सा समू है का नाम यहा लिख देते हैं लक्ष दीप समू का नाम है लक्ष दीप समू एक हो गया दो नमबर ये हो लक्ष दीप समू हो गया तीसरा बताओ तीसरा पांडीचेरी पांडीचेरी यह पुद्दूचेरी इसके चार जिले है भई वो वो चार जिले बता दू मैं कहां कहां है एक तो है माहे का नाम विशेश लिखना पड़ेगा यहां लिख दू चलो मैं माहे हैं चार जिले हैं वो चार जगे हैं मैं बता देता हूँ आपको किस से लिख देता हूँ माहे पढ़ता है केरल में पाहे पढ़ता है केरल में पाहे एक पढ़ता है यहाँ पर अंदर पर्देश में इसका नाम है यनम एक पढ़ता है तमील लाडू में उसका नाम है कराइकल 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 और एक खुदश्वेम उसका नाम है पुद्दूचेरी वो कहां पढ़ता है वो भी तमीलाडू में पढ़ता है यहां पे उसका नाम क्या है तू ठीक है तो यह हो गया तीसर रांड केंदर सश्थी परदेश बताओ भारत के कितने केंदर सश्थी परदेश है जिसकी सीमा समुदर से लगती है भारत के कितने केंदर सश्थी परदेश है जिसकी सीमा समुदर से लगती है तो वो है च्यार पेला कौन सा एंडमा निकोबार दीप समू दूसरा लक्षदीप समू तीसरा फुच्दुचेरी और छोता दमन दियु एवं दादर नागर हवेली ये सारा कमैंड ही पहले अलग अलग था नागर अलग था पूर दाहदर नागर हवेली अलग था अब इसको एक कर दिया गया है कि ारो कि देते हैं मैं कि कि eldham at home दमन यहाँ पर प्षादा है दिव यह है दिव यह दिव और यह है दमन रिया माराष्ट और गुजराद की सिमा पर पड़ता है तादर नागर भेली इसका नाम क्या है? तादर नागर हवेली जादर नागर हवेली इसको नाम कौन सा देंगे हम चार नंबर देंगे बताओ भारत के कितने केज़ अरका साशित परदेश में राज जी है जिसकी सिमा समुदर से लगती है आपको बताओंः तेरा क्या बताई एक रामे दो तो राजी है और चार के अंदर श्राश्चित पर्देस है तार के अंदर साश्चित पर्देसों में अंडमा निको बार दीप समु पेला दूसरा लक्षे दीप समु तीसरा फुद्धू चेरी और चोता दमंदीव एवं दादर नागर हुएल हम अब लिख देते हैं विष्टार से देखो भारत के राज्य या केंदर साशित परदेश भारत के राज्य या केंदर साशित परदेश जिनकी सीमा जिनकी सीमा समुदर से लगती हो तो आप क्या बताओगे कितनी है उसकी संग्या उसकी संग्या है तेरा मेरी क्लास पढ़ने से पहले आप सभी नो लिखते थे भारत के राज्य जिसकी सीमा समुदर से लगती है वो उसकी संग्या कितनी है नो अब आपको करना है तेरा मैंने प्रेक्टेरी तोब पर आपको शीक दिया है उसकी संग्या कितनी हो गई तेरा होगई ए रफेले भी थी पर भारत का भूल पढ़ा रहा हूं ठीक है आपको अच्छा से पढ़ना है तेरा होगे पताओ कौन-कौन से हैं इसमें भी कि इसमें आजाओ कि आजाओ वारत के टवर्ती राइज्यो की संख्या कि भारत के कि टवर्ती आज्यो की संख्या भारत के टवर्ती राइज्यो की संख्या पूच्य तो क्या बताओगे आप केवल में रजी पूछे रही तो आपको बताना है नो अब मैं पूछूंगा आपसे भारत के भारत के कला है अंटि तो वर्ती एंदर शाशित परदेश भारत के अट वर्ती दिर शाशित परदेश को कि उंकि संव्य कितनी है कि इंदर संव्य बढूत कितनी है आपको बतानी है क्यार ठीक है अब आप से पूछे संक्या में राज जी के नाम बताओ तो संक्या के राज जी के नाम आ जाएंगे नो राज जी है ना वही नो राज जी है और क्यार केंदर साशित परदेश है क्यार केंदर साशित खूर के अंदर सहसे प्रदेश že की कि को नो राजी यहां लिग देते हैं और्ट समय लिगदेंगे यक्या कि आधि प्ला राजी कौन सा है तुश्रात तूसरा कौन सा है महराष्ट किसरा कौन सा है कोवा तोता कौन सा है करनाटक पाँच वा कौन सा है ठीक है ना लिख देंगे तो पाँच वा कौन सा है करनाटक खटा अमिल नाडू सात्वा अंधर परदेश और आटवा ओडिशा आटवा है अपना ओडिशा और नौवा और अंतिम पस्चीम बंगाल कौन सा बंगाल पस्चीम बंगाल खी के भई अपने राज्ये तो हो गये पूरे अपने राज्यो की संख्या कितनी है कुझराद महाराष्ट गोवा करनाटक करनाटक तक दोबार आ गया केरल आएगा फिर कुझराद महाराष्ट गोवा करनाटक फिर आएगा केरल क्याएगा भई केरल लाएगा पाँच नमबर पे है अपना केरल के बाद ता मिलादू अंदर प्रदेश ओड़ी सा फची मंगाल होगे नो अब अब चार ये लिखा दो भई क्यार ये लिख लो पेला है अंडमान निको बार दीप समूँ अंडमान निको बार दीप समूँ अंडमान निको बार दीप समूँ दूसरा है लक्षदीप लक्षदीप समूँ तीशरा है कुद्दू चेरी ये पांडी चेरी और चोता अंदिम है दमन समन्वेधीव एवं स्ादर नागर हवेली तादर नागर थी के तो यह अपने नो राज्जी हो गई यह होगा अपने नो राज्जी और यह चार के इंदर शाष्थ पर्देश अब इसमें भी ऐक और है एक दो परसन ओर बनेगे कि सरवादिक सیमा किसकी है कम सीमा किसकी है वो करम लिख देते हैं इसके बाद देखो आप से पूछे सरवादिक सीमा किस राज जी या केंद्रस मेंट परदेश की लगती है देखो वारत का वहर राज्जी या Union Territories जिसके बोलता है کेंदर साश्री परदेश भारत का वहर राज्जी या केंदर साश्री परदेश जिसकी समुदर से समुदर से सरवादिक सिमा लगती है नमू दर से सरवादिक स्रीमा किस की लगती है यहां पर बोल रहा है कि राजी और यूटी में किस की सरवादिक तो आएगी अंडमान निकोबार दीप सरवादिक लगती है अब पूछे राज्जी की पूछे भारत में पहर राज्जी की सरवादिक सीमा समुदर से लगती है समुदर से लगती है वो क्या आजाएगा? गुजरात आजाएगा क्या आजाएगा भई? राज्जी में तो गुजरात है और सभी ओलो और सब में देखे तो अंडवा निकोबार दीप समुँ है अब आप से पूछे की भारत के भारत के वे राज्जी या केनाशी परदेश इसकी सरवादिक सीमा से कम चार आजी लिखा दू मैं अंडवा निकोबार दीप समुँ को छोड़का राज्जी में पूछे तो भारत के राज्जी यो में राज्जी यो में समुद्र से लगने वाली कीमा एक तरफल अधिक से कम यहां कोश्टर कम लिख लो अधिक से कम कोश्टर कम आजाएगा अधिक से कम अधिक से कम इसका मतलब हुआ के राज्जी में सरवादिक किसकी लगती है राज्जी में सरवादिक लगती है गुजरात की सबसे ज़्यदा लगती है गुजरात की गुजरात से कम लगती है आंदर परदेश की गुजरात से कम लगती है आंदर परदेश की आंदर परदेश से कम लगती है तमिल नाडू की कि लगती है तम लादू की वह में लादू से जश्ट कम किसकी लगती है गुजराद आंधर परडेश तमेल नाडू झोडि हुडि सागी की अबिशा की पांच नूमबर महाराष्ट्र की और reader Information कि लगती है दी चाही झाश यह मैंने पांच रादिये दिखा दिये आपको ध्यान चार रखने है गुजरात से कम अंद्रप्रदेश आंद्रश के बाद तमिल लाडू, तमिल लाडू के बाद महाराष्ट, महाराष्ट के बाद ओडिशा यह आपको करम ध्यान रखना है आप से पूछे पस्ची मी राज यह जिसकी समुदर से सरवादिक सीमा लगती है तो वो अंद्रप्रदेश आ जाएगा, देख लो चितर में यहाँ पर सरवादिक गुजरात है और यहाँ पर सरवादिक अंद्रप्रदेश है, यह ज्यान रखना है कि हाँ पे दो नंबर पे कौन आ रहा है यहां पर दो नंबर पे तंपी ना दू आ कि में अना पड्रेशंप सकत्रेट हरा है कि क्या पे दो नंबर पर हूंपip अनौ अठा़ zij है इस पाश्ची में को और ये है का पूर्वी राच जी ये है पस्ची मी राच जी के दूसरे निम्हर किस की है महाराश्टकी और दूसरे इदर किस क्षिए ऑमिलाडू की ओ एधेरं रड़ाना है है आंदर प्र दे सरवादी कहें महाराश्ट उससे कम है ठीक है जालो अंतिस्तिली हो गई सीमा अपनी अंतिस्तिली के बाद हम देखते हैं भारत के एक दो फेड़ों लिख दे भारत के राज्जी सबसे बड़ा छोटा छोटा वो लिख लेते हैं देखो भारत के भार जी जो सेक्टर पल की देश्टिक से बड़े से चोटा करम है भारत के राज जी बड़े से छोटा करम है ये बड़े से यह सवाल पूछते है मैं उसको लिख लिए सबसे बड़ा कोन हहे फिर गए बड़ा है जाजस्थान ai अ या भवारत का राजिये इस भारत के राज जोटे को बारत का सब recreation सबसे बड़ा राजी कून सा है वह यह बारत संट राजस्थां से छोटा कोन है दो नंबर पे मद्येपरदेश मद्येपरदेश से छोटा कोन है मद्येपरदेश से छोटा है अपना वो महाराष्ट और महाराष्ट से छोटा कोन है उत्तरपरदेश रास्तान मद्येपरदेश्ट महाराष्ट उत्तरपरदेश कि यह आपको ध्यान रखना है आपसे पूचे ठीक्तरपल के दरश्टी कौन से भारत के बड़े से छोटे राजियों का करम बताओ तो यह करम रहेगा सबसे बड़ा राजिस्तान मध्यपरदेश पद्रदेश महरास्ते महरा से छोटा उत्तर पर देश यह प्रक्तरपल महराष्टी अब लिख लेते हैं सेक्टर फल के दरश्टी कौन से छोटे से बड़े राजी से प्रफल सेक्टर फल के सेक्टर फल के दरश्टी कौन से खोटे से रजी सबसे चोटा रजी कौन सा है यह आप सब जानते हो सबसे छोटा रजी है अपना गोवा से जट गस बड़ा यह चीन बड़ा कहा है और यह छोटे का ध्यान रखनार की योगी-बाद से गवाइब यहाई-जोटा-दौ वड़ा कौन है एक किम गोवा से जश्ट बड़ा है सिक्किम मैं अभी मनें बड़े से छोटे के चार राजी बताएं अब छोटे से बड़े के भी मैं चार राजी बताऊंगा आपको सबसे छोटा गोवा गोवा से जश्ट बड़ा है सिक्किम सिक्किम से जश्ट बड़ा है अपना त्रीपुरा कौन सा पुरा त्रीपुरा त्रीपुरा से ज़स्ट बड़ा कौन है नागा लेंड त्रीपुरा से ज़स्ट बड़ा है नागा लेंड नागा कि दौस्टों हमने जाना कि भारत के लिट जी शेट परकिदिश्टीत की और सबसे बढ़ा को ने उसे छोटा को ने और छोटे में बढ़ा कि आपसे लोगे संटे को ने अजो आजहीं वद्दिन मैं घे बरत ओने फडूरेवार सिंगे हैं और Aww Lin क्लास में के हिन जे भारत दोस्तों थेंक्यू धन्यवाद